ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। आज मैं एक ऐसा अजूबा आपको बताने वाला हूं जिससे कि आपकी कितनी ही पुरानी, सालों पुरानी अगर कोई कामना हो जो पूर्ण ना हो रही हो तो वो इससे पूर्ण हो सकती है। लाखों वर्षों के तप के बाद जो निचोड़ निकला है वो ये है। इस तंत्र को आम जनता से छुपाया गया था ताकि इसका दुरुपयोग ना हो उसके। यदि सबकी ही मुरादें पूरी हो जाएं तो फिर तो ये धरा स्वर्ग बन गई। तो ये उन कुछ गिने चुने लोगों को दिया जाता था जो कि गुरु के प्रिय होते थे। लेकिन आज के युग में जब ज्ञान पाना आपकी उंगलियों पर है, आप गूगल खोलिए और लाखों मंत्र आपको मिल जाते हैं, लेकिन उसमें एक सटीक मंत्र ढूंढना, एक ऐसा मंत्र ढूंढना जो कि काम कर जाए, कुछ ऐसी रिचुअल्स ढूंढना जो कि वाकई में इस धरा पर काम करती हों, वो सहज नहीं है। तो इसी विषमता की घड़ी को दूर करते हुए मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक ऐसा तंत्र जो कि आपकी मुराद को पूरी कर देगा, आपके बिगड़े हुए काम बना देगा, कुछ ऐसा जो कि अतुल्य है, इसका कोई मोल नहीं लगा सकता। एक ऐसा विधान जिससे कि आप कुछ ऐसी शक्तियों को अपनी ओर आकर्षित कर सकते हैं जो कि आपके हित में काम करेंगे। ये प्रयोग मैंने आपको पहले भी बताया है, लेकिन उस समय मेरे पास वीडियो नहीं था, इसलिए मैं आपको वीडियो प्रोवाइड नहीं कर पाया था। तो इस बार मैं आपको वीडियो बनाकर दिखा रहा हूं। आपको क्या करना है कि जैसे कि मैं आपको बताता हूं कि अपने आसपास, अपने समीप, अपने किसी बैकयार्ड में अपने एक गार्डन बनाएं और उसमें ऐसी ऐसी औषध लगाएं जो कि लुप्त होती जा रही हैं। तो ऐसी एक औषध है काला धतूरा। इसको अपने आंगन में एक स्थान दे, अपने बैकयार्ड में एक स्थान दे, कुछ ऐसी जगह बनाए जहां पर कि पेड़ पौधे आपके पास लगे हों। और पेड़ पौधों की एक खास बात यह भी है कि ये दिव्य शक्तियों को आकर्षित कर सकते करते हैं। जैसे कि पौराणिक काल से हमें पता है कि पीपल में देवता वास करते हैं, बरगद में देवता वास करते हैं। वो क्यों ऐसा कहते हैं? क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि सिर्फ यही पेड़ हमें दे सकते हैं और कोई नहीं।
और इसी श्रृंखला में एक पेड़ आता है काले धतूरे का। ये बहुत बड़ा बनता है और इसके फूल और इसका फल, ये सब कुछ जो है भगवान शिव को बहुत प्रिय है। अब तक आपने जिस भी धतूरे का फूल चढ़ाया हो वो परमेश्वर को रिझा नहीं सकता, लेकिन अगर काले धतूरे का फूल आप रोज भोलेनाथ को चढ़ाते हैं तो समझिए आपकी मनोकामना स्वतः ही पूरी हो जाएगी। ये गुप्त रहस्य है। और ये जो यंत्र मैं आपको आज दे रहा हूं, इस यंत्र को कामिया सिंदूर से आपको बनाना है। शुक्रवार, बुधवार, इन दो दिनों में आप इसको बना सकते हैं। इसका दिशा जो है उसका निर्धारण आपको करना है कि जहां से सूरज निकलता हो, पूर्व की तरफ मुख करके बैठें और उसके बाद इसका निर्माण शुरू कर दें। जब आप इसका निर्माण कर रहे हो तो आपके मन मस्तिष्क में कोई भी विचार ना हो, बस आप इस यंत्र का निर्माण करें और कुछ आपको ना दिखे। करते जाएं, करते जाएं। और इसकी जो कलम होगी वो अनार की रखें, अनार की कलम से आपको बनाना है। तो जो जो पौधे मैं आपको बता रहा हूँ इनको एक विशेष स्थान दें, अपने बैकयार्ड में, अपने आंगन में, कहीं पर भी लगाएं, लेकिन ये पौधे आपके पास होने बहुत आवश्यक हैं। यदि आप चाहते हैं कि इस ज्ञान को पाना तो सुगमता से आप इस कलम को बना सकते हैं, आपके घर पे ही मिल जाएगा, वरना फिर ढूंढने में बहुत समय व्यर्थ हो जाता है। तो ये पौधे लगाने के बाद, या फिर अगर अभी नहीं है तो आप कहीं से लेकर भी आ सकते हैं, अनार की कलम बनाएं और उससे इसका निर्माण करें और लाल धागे में बांध कर सात गांठें इसमें लगाएं और उस पर बांध दें। और जैसे जैसे ये यंत्र हिलेगा, जैसे जैसे हवा इसे हिलाएगी, वैसे वैसे आपकी जो भी बंद दुकान थी वो खुल जाएगी, आपके भाग्य में एक उजाला हो जाएगा। जहां पर निराशा थी वहां आशा आ जाएगी। और मैंने तो ऐसा भी देखा है कि बिछड़े हुए लोग मिल जाते हैं, जहां पर आपका कोई साथी हो जो कि आपसे रूठ कर चला गया हो या फिर किसी भी वजह से आपसे मनमुटाव हो गया हो, वो भी आपके पास आ जाते हैं। मतलब यूँ समझिए, ये क्रिया यदि आपने कर दी तो आपके भीतर जितने भी विचार हैं कि वो नहीं हो पा रहा है, ऐसी चीज़ें बिल्कुल नष्ट हो जाएंगी। आप जब से इस प्रयोग को करना शुरू करेंगे तब से आपके काम बनते चले जाएंगे। मेरे पास काफ़ी नेटवर्क मार्केटिंग वाले आते हैं जो ये कहते हैं कि गुरुजी कुछ ऐसा दीजिए कि लोग जो है मेरी बातों को सुने। उसमें उनको क्या होता है कि इन्फ्लुएंस करना होता है लोगों को। तो मैंने एक भाई साहब को ये टोटका बताया और आज वो न जाने कितने लोगों को अपने नीचे लगा चुका है सिर्फ इस एक टोटके की बदौलत। तो आप भी चाहते हैं कि अपना वर्चस्व स्थापित करना लोगों के बीच में, मास को अट्रैक्ट करना, या फिर जब आप स्पीच दें तो लोग सुने उसको, तो ये जो यंत्र है, ये जो तंत्र मैंने आपको बताया है, इसको कर दीजिए। तो बैकग्राउंड में ये चीज़ काम करेगी और लोग आपकी बातों को सुनेंगे।
बहुत ही प्राचीन, बहुत ही गूढ़ रहस्य है जो कि लाखों रुपए खर्च करने पर भी आपको कोई ना बताए। ये जो विधियां हैं ये सारी जो हैं गोपनीय हैं, लेकिन आ ये मेरे साथ ही चली जाएंगी तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो जो जो इस कर्म को करेगा उस उसको फ़ायदा होगा। और ये जो रीति रिवाज हैं, ये जो जितने भी कर्मकांड हैं, ये सारे आगे बढ़ते रहेंगे। अगर ये किसी एक के पास, जैसे अब कुछ ऐसी भी विधियां थी जो कि नालंदा के विश्वविद्यालय की पुस्तकों के साथ ही चल गई, अब हमें नहीं पता कि वो क्या ज्ञान था। ऐसा नहीं होना चाहिए, कम से कम भारतीयों को तो पता होना चाहिए कि ये जो तंत्र है, ये जो ज्ञान था, ये हमारे भारतीयों के पास तो होना चाहिए कम से कम। अब किसी के पास नहीं है, वो वो लुप्त ही हो गया है बिल्कुल। तो ऐसा ना हो, इसलिए ये सारा तंत्र मैं आपको ऑनलाइन सारा बताऊंगा। यदि आपको इसका पूर्ण कोर्स करना हो तो आप काली विद्या डॉट कॉम पर जा सकते हैं, वहाँ पर आपको कोर्सेज मिल जाएंगे, उनमें जाकर आप कोई भी कोर्स सेलेक्ट कर सकते हैं और उसकी बिल्कुल जो दिशा दिशा निर्देश है वो सारे कुछ उसमें दे रखे हैं, वो आपको ऑनलाइन पढ़ाया जाएगा। यदि कोई दिक्कत परेशानी आए तो आप मुझसे कॉल कर सकते हैं, कॉल पर भी आपको कंसल्टेंसी मिल जाएगी। तो इस यंत्र को बनाएं और मुझे बताएं कि कितनी जल्दी जो है आपके काम बनने शुरू हुए हैं, किस तरह से इस, इस यंत्र ने आपकी ज़िंदगी को बदलना शुरू किया और जो आपकी परेशानियां थी वो इसने कैसे दूर की। तो आगे के कुछ ऐसे यंत्र मैं आपको बताऊंगा जो कि किस्मत बदल सकते हैं, आपके हाथों की लकीरों को बदल सकते हैं, चाहे किस्मत में कुछ भी हो, लेकिन वो उस ईश्वर को विवश कर देंगे कि आपके भीतर कुछ ऐसी शक्तियां आ जाएं, कुछ ऐसा हो जाए कि वो भी उस लेख को मिटाने में मजबूर हो जाए। ऐसे ऐसे गोपनीय तंत्र आपको मिलेंगे, लेकिन पहले इसको कीजिए और मुझे इसके बारे में बताइए कि इसने कितना सटीक आपके लिए काम किया। किसी भी तरह की जानकारी के लिए कुछ समझ में ना आ रहा हो तो कॉल कीजिएगा ट्रिपल नाइन टू एट फोर सोलह पच्चीस पर। धन्यवाद।